उत्तर प्रदेश में चुनाव नज़दीक आ रहे हैं और छः महीने लगभग अब बचे हुए हैं, या आप समझ लीजिए कि उससे भी थोड़ा सा कम समय, और दिसंबर के आसपास की उम्मीद है कि यह तय हो जाएगा कि चुनाव कब होंगे और लगभग नवंबर के मिडिल में यह तय हो जाएगा कि कौन प्रत्याशी कहाँ से चुनाव लड़ेगा। तो उत्तर प्रदेश में दो तीन विधानसभाएँ ऐसी हैं जिनको लेकर के जो है वो कौतूहल रहता है, बहुत चर्चा में वो रहती हैं। ऐसी एक विधानसभा है देवबंद, और देवबंद जो है वो पिछली बार तो इसलिए बहुत ज़्यादा चर्चा में रही थी क्योंकि यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के ठाकुर ब्रजेश सिंह चुनाव जीते थे और ईवीएम को लेकर के और दूसरी चीज़ों को लेकर के और या फिर चुनावी धांधले को लेकर के बहुत ज़्यादा चर्चा में रही थी। इससे पहले यहाँ विधायक रहे थे maviaali अली, जो कांग्रेस से चुनाव जीते थे, समाजवादी पार्टी में इस समय है। उससे पहले भी समाजवादी पार्टी के प्रदेश सचिव रहे थे। एक दौर चला था जिसके चलते वो कांग्रेस में चले गए थे, लेकिन उनका दिल जो है वो समाजवादी पार्टी में ही धड़कता था। तो maviaali अली जो हैं वो हमारे भी साथ हैं। आज maviaali अली के घर पर हमने दस्तक दी उनसे बात करने के लिए। maviaali अली साहब, एक तो हम आपका करते हैं स्वागत
धन्यवाद।
और हम आपसे राजनीतिक बातचीत को करना चाहते हैं। पहले तो ये बताइए कि क्या देवबंद जो है वो इसके देवबंद के आंकड़े ऐसे थे जो चर्चा में आया था कि मुस्लिम बाहुल सीट है और कैसे उन लोगों ने बीजेपी को वोट नहीं किया और बीजेपी जीत गई, तो वो क्या इसकी इक्वेशंस हैं, उसके समीकरण क्या हैं?
नहीं, देवबंद से भारतीय जनता पार्टी उन्नीस सौ तिरानवे में भी जीती और उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर भी जो है वो भारतीय जनता पार्टी जीती। सन 2017 में भी भारतीय जनता पार्टी जीती। देवबंद नगर जो है, नगर पालिका एरिया जो टाउन एरिया है, उसके अंदर जो है मुस्लिम सेवेंटी परसेंट हैं और जो पूरी देवबंद विधानसभा है वो तकरीबन साढ़े तीन लाख वोट पे मुश्तमिल है। तो वो कहना कि देवबंद से भाजपा जीत गई, भाजपा पहले भी देवबंद से दो बार चुनाव जीत जीत चुकी। और देवबंद के अंदर जो है, जो देवबंद विधानसभा है उसमें मुस्लिम साढ़े तीन लाख में से तकरीबन एक लाख पच्चीस हज़ार है। तो पिछली बार माहौल डिस्टर्ब हुआ और भारतीय जनता पार्टी ने एक झूठ का सहारा लिया, विकास का मुद्दा बनाया, विकास करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। उसमें पूरे प्रदेश के अंदर 325 के करीब भारतीय जनता पार्टी की सीटें आई, उसी में देवबंद भी बह गया।
अच्छा, देवबंद को हम समझने की कोशिश करें तो देवबंद की जो आवाम है, आपने बताया कि एक लाख पच्चीस हज़ार यहाँ मुसलमान हैं, तो एक परिसमन बदला है और एक परिसमन बदलने के बाद में यहाँ लोगों का जो गांव कुछ चले गए, कुछ ठाकुर अलग चले गए, कुछ गुजर अलग चले गए, तो जाति की पॉलिटिक्स बहुत हावी रहती है। तो ये परिसमन के आधार से जो चेंजेस हुआ है, ये आप बता सकते हैं कि परिसमन के हिसाब से क्या चेंजेस हुए?
सन 2009 के नौ में जो परिसीमन हुआ, उससे पहले देवबंद विधानसभा के अंदर जो ठाकुर बिरादरी है उसके तकरीबन बावन हज़ार वोट थे और गुजर बिरादरी और त्यागी बिरादरी कम थी, कश्यप भी कम थे। नौ का जो परिसीमन 2009 में जो परिसीमन हुआ, जिसके जिसका चुनाव बारह के आधार पर हुआ, मतलब जिसका चुनाव बारह में हुआ, उसमें ठाकुरों की, कश्यपों की, त्यागियों की और गुजरों की, गुजर बिरादरी की, सबके तकरीबन पच्चीस पच्चीस हज़ार वोट हैं। तो सम, जो पहले था ना कि ठाकुर ही तकरीबन सत्तर सालों में जो चुनाव हुए उसमें तीन बार को छोड़ के एक बार मैं विधायक बना, एक बार मौलाना उस्मान साहब बने और एक बार हमारे मनोज चौधरी थे वो बने। तीन बार को छोड़ के हमेशा ठाकुर ही विधायक यहाँ से बनते रहे क्योंकि तब यहाँ ठाकुर ज़्यादा थे। सन 2009 के बाद जो परिसीमन हुआ उसमें ठाकुरों की संख्या घट के आधे से भी कम रह गई। पच्चीस हज़ार ठाकुर हैं, पच्चीस हज़ार गुर्जर हैं, पच्चीस हज़ार त्यागी हैं और तकरीबन पच्चीस हज़ार कश्यप हैं। तो वो जो हमारे देवबंद का जो क्षेत्र था जब वो बढ़ा, मतलब उसका परिसीमन हुआ, तो उसमें मुस्लिम जो है वो नब्बे हज़ार से बढ़ के वो एक लाख पच्चीस हज़ार के करीब हो गए।
maviaali साहब, आप भी टिकट की दावेदारी कर रहे हैं देवबंद विधानसभा से?
जी, मैंने दावेदारी कर रखी है राष्ट्र अध्यक्ष जी के सामने, जो भी उनका आदेश होगा उसका पालन होगा।
अच्छा, ये बताइए, जैसे आपने कुछ नेताओं के नाम गिना दिए मैं जो यहाँ से विधानसभा को प्रेजेंट करते रहे, विधानसभा में जाकर के उपस्थिति उन्होंने अपनी दर्ज कराई, यहाँ से चुन कर गए, विधायक बनकर गए, तो ऐसा लगता नहीं है कि आप कांग्रेस से जब जीते थे, विधायक रहे थे, तो उस समय उससे पहले समाजवादी पार्टी से राजेंद्र राणा थे, फिर एक बार पहले राजेंद्र राणा थे, तो हमें तो बातचीत से तो लग ही नहीं लग रहा है कि यहाँ सांप्रदायिकता के आधार पर चुनाव हुआ। फिर ब्रजेश सिंह आए, तो यहाँ जो ये जातिगत आंकड़ा काम करता है या सांप्रदायिकता हावी रहती है, मतलब पॉलिटिकल इक्वेशंस क्या हैं?
नहीं, पिछला चुनाव तो आ, समझ लो भाजपा ने एक आ, बिल्कुल एक स्वांग रच के, ढोंग रच के पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर ये माहौल दिखा के हम बहुत विकास करेंगे और झूठे वादे करके जीत लिया। उसके अंदर पूरे प्रदेश में जो एक हालत थी वो उस हालात से देवबंद भी जूझ गया। देवबंद में भी भारतीय जनता पार्टी सरकार का जो था विधायक भारतीय जनता पार्टी का जीत गया। इसके अलावा देवबंद का माहौल कोई सांप्रदायिक माहौल नहीं है, कभी देवबंद में दंगा नहीं हुआ, हिंदू मुस्लिम कभी कोई झगड़ा नहीं हुआ, क्योंकि पहले सन 2012 से पहले की इक्वेशन ऐसी थी कि पचास हज़ार से ज़्यादा राजपूत थे तो राजपूत ही हमेशा विधायक बनते थे। और सन 2012 के बाद जब राजेंद्र सिंह राणा चुनाव जीते तो शहर शहर जो है अपना देवबंद जो नगर है वहाँ से सत्रह हज़ार वोट लिए, इस वजह से समाजवादी पार्टी यहाँ से जीत पाई, सैंतीस सौ वोट से तब जीती थी। तो देवबंद का माहौल कभी सांप्रदायिक नहीं रहा, ना आज सांप्रदायिक है ना सत्रह में सांप्रदायिक था, लेकिन क्योंकि पूरे प्रदेश में इक्वेशन सी बनी, एक हालात बने, लोगों के सामने सच्चाई आ गई कि भारतीय जनता पार्टी सब कुछ झूठ बोल रही थी। आज समाजवादी पार्टी का माहौल है और सब लोग समाजवादी पार्टी की बात कर रहे हैं, वो चाहे कोई भी किसी बिरादरी से या किसी भी धर्म जाति से हो।
इसी बात को साफ कर दें थोड़ा, हमारे लोगों को भी क्लियर हो जाए थोड़ा सा कि सत्रह हज़ार वोट जो देवबंद नगर पालिका से राजेंद्र राणा जी को मिले, तो ये सत्रह हज़ार वोट में कितना प्रतिशत मुस्लिम रहा होगा?
देखिएगा, तकरीबन देवबंद के जो अंदर मुस्लिम हैं वो पचास हज़ार के करीब है और बाईस हज़ार के करीब नॉन मुस्लिम वोट है। तो अब जो है, अब मौजूदा जो वोट है, जो पिछली बार मैं चुनाव लड़ा तो मुझे इक्कीस हज़ार वोट मिले थे शहर शहर से। तो बेसिकली जो है, वैसे तो सभी जितने भी धर्म के लोग हैं समाजवादी पार्टी को कंसिडर करते हैं। सत्रह में जो चुनाव बारह का था उसमें भी किया था, सत्रह में भी लोगों ने हमें कम वोट दिया, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं कि सिर्फ मुसलमान ही मुसलमान समाजवादी को वोट दे रहा है, हिंदू नहीं देता, हिंदू भी यहाँ समाजवादी को वोट देता है।
हाँ, तो यहाँ पर एक ठाकुर वर्सेज कश्यप कन्फ्लिक्ट हुआ, वो उस एक डेलीगेशन बना करके समाजवादी पार्टी के मुखिया ने आप लोगों को भेजा था, उस डेलीगेशन में आपका नाम भी शामिल था। तो क्या कन्फ्लिक्ट था ये, उसकी वजह से क्या ठाकुर वर्सेज कश्यप कुछ है?
एक हमारा जड़ौदा जट गाँव है, ठाकुर बाहुल्य गाँव है, उसके बराबर में ही बिल्कुल मिला हुआ, दोनों गाँव मिले हुए हैं, रसूलपुर टोंक है एक गाँव। तो वहाँ कश्यप समाज के थोड़े लोग रहते हैं और ठाकुरों की भी अच्छी खासी बड़ी तादाद है। तो वहाँ किसी खेल के मैदान को लेकर झगड़ा हुआ था, उसमें कश्यप समाज के लोगों के साथ कुछ लोगों द्वारा ज़्यादती की गई, उसमें उनको मतलब मारा पीटा गया, घर से सामान उनका निकाल के फेंक दिया। वो पलायन तक करने के लिए देवबंद से मजबूर हो गए थे कश्यप समाज के लोग। उसके लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने एक जांच दल बना के भेजा था, जिसकी रिपोर्ट हमने उसी समय पार्टी को दे भी दी थी। तो वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ तब से ही कश्यपों का माहौल देवबंद के अंदर बना हुआ है। ये समझ लीजिए कि जाति विशेष के विरोध में यहाँ शब्बीरपुर कांड भी हुआ। शब्बीरपुर कांड जब हुआ तो दलित और राजपूतों की लड़ाई हुई। ये जब कांड हुआ रसूलपुर टांक वाला, तो कश्यप और ठाकुरों की लड़ाई, तो इसलिए माहौल बन गया कि भाई मतलब सरकार जो है वो योगी जी की है, ठाकुर जो है वो विधायक हैं स्थानीय, इसलिए एक माहौल ऐसा बना कि भाई शायद लोगों को परेशान किया जा रहा।
अब माविया लीजिए, आपके ऊपर भी पचास से ज़्यादा मुकदमे हैं, आपके बेटे के ऊपर भी मुकदमों की बाढ़ सी लगी हुई है, पचास चालीस से ज़्यादा मुकदमे उनके ऊपर हैं। तो ये डर पैदा करता है आप में कि लोगों की आवाज़ आप ना उठा पाए?
हमें तो हम समाजवादी आदमी हैं, हमें पब्लिक के लिए काम करना है, लोगों के लिए काम करना है, पार्टी के लिए काम करना है। वो सड़क पर रहेंगे तो पार्टी के दिशा निर्देश अनुसार या जिस तरीके से भी हमें स्थानीय स्तर पर लग रहा होगा, विरोध प्रदर्शन जो भी सरकार के खिलाफ हमारी जायज़ मांगे होंगे उनके लिए लड़ते रहेंगे। जेल में रहेंगे तो भी हमें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें संघर्ष करना है। वो जेल में सरकार हमें डाल दे भारतीय जनता पार्टी की तो भी हमारे फ़र्क नहीं पड़ता, और बाहर रहेंगे तो भी हम लोगों की मांग के लिए, अपनी जायज़ मांगों के लिए संघर्ष करते रहेंगे। मेरे पे चौवन मुकदमे हैं और मेरे बेटे पे सत्तावन मुकदमे, पूरे हमारे ग्रुप पे पौने चार सौ मुकदमे हैं, जो साढ़े चार साल की सरकार के अंदर मुकदमे कायम हुए।
आपको लगता है कि समाजवादी पार्टी की सरकार जो है वो अगले छः महीनों में एक परिवर्तन के तौर पर आप देखेंगे और भारतीय जनता पार्टी की सरकार जाएगी और आपकी पार्टी की सरकार आएगी?
पूरे प्रदेश को इस बात का एहसास हो चुका कि भारतीय जनता पार्टी के लोग झूठे वादे करते हैं, जो उन्होंने मैनिफेस्टो में वादे किए थे उनमें से एक भी वादा पूरा नहीं कर सके। जो काम समाजवादी पार्टी ने अखिलेश यादव जी ने किए थे उसके फीते काटते रहे पूरे साढ़े चार साल के अंदर। हर जो है हर स्तर पे सरकार फेल रही, देवबंद के अंदर हो या पूरा हमारा प्रदेश हो, क्राइम जो है उस पर कंट्रोल नहीं कर सके।
और महँगाई जो है वो चरम पे है। लोग समझ चुके ये सिर्फ जो है जुमलों वाली सरकार है, ये विकास में यकीन रखने वाली सरकार नहीं है। लोगों को विकास चाहिए, लोगों को जो है अच्छे स्वास्थ्य चाहिए, अच्छी शिक्षा चाहिए, रोज़गार चाहिए और बढ़ती हुई महँगाई से निजात चाहिए। तो लोगों को पता है कि वो सब चीज़ें अखिलेश यादव जी कर सकते हैं और पूरे प्रदेश के अंदर, पश्चिम उत्तर प्रदेश के अंदर भी और पूरे प्रदेश के अंदर जो है प्रचंड लहर है समाजवादी पार्टी की। अखिलेश यादव जी को लोग मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं और आने वाला जो चुनाव है वो बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बाहर करेगा और समाजवादी पार्टी की सरकार बनाएगी, अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री होंगे।
कुछ विधानसभा सीटें ऐसी हैं उत्तर प्रदेश में जिनका जीतना जो है वो राजनीतिक हिसाब से भी और अन्य समीकरणों से भी बहुत इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण रहता है। जैसे हस्तिनापुर है, वहाँ से जो जीत कर जाता है तो उसी पार्टी की सरकार बनती है। ऐसे ही देवबंद भी है, यहाँ से जो विधायक बनता है उसी की पार्टी की सरकार बनती है। तो देवबंद में आपको भी ऐसा लगता है कि यहाँ पर कोई किसी प्रकार की टिकट के दावेदार तो एक एक विधानसभा से चार चार पाँच पाँच लोग होते हैं, लेकिन देवबंद जीतना जो है वो आपके नेता अखिलेश यादव जी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह का कोई विवाद पैदा ना हो, सब लोग जो जिसका टिकट हो उसको मन से चुनाव लड़ाएँ।
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जिसको भी टिकट देंगे सब लोग साथ हैं, सारी समाजवादी साथ है। वो जिसको भी टिकट देंगे, चाहे शीशी वाला हो, चाहे अरुण राणा जी हो, चाहे परमिंदर चौधरी हो, चाहे maviaali अली हो, सब लोग साथ हैं। यूनिट की तरह सब लोग काम कर रहे हैं। जिसको पार्टी टिकट देगी उसको पार्टी के जितने भी लोग हैं सब चुनाव लड़ाएंगे। और देवबंद शत प्रतिशत तरीके से समाजवादी पार्टी जीत रही और कोई भी मुझे कहीं एक परसेंट में भी ऐसा कोई सांश नहीं कि भाई देवबंद में कुछ जो है समाजवादी को लेके कहीं कोई दुविधा है, चाहे वो हिंदू हो मुसलमान हो कोई भी हो, सबके सब समाजवादी की बात कर रहे हैं और विकास की बात कर रहे हैं, प्यार की बात कर रहे हैं। तो प्यार का माहौल बनेगा तो विकास भी होगा पैदा, उसके प्यार के माहौल से ही विकास भी निकलता है। तो आने वाला टाइम जो है वो समाजवादी पार्टी का और देवबंद की सीट जीतेगी, अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बनेंगे, समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी।
ध्रुवीकरण की राजनीति देवबंद में जो है वो पिछले तीन चार साल से लगातार गर्म हुई है। यहाँ के जो विधायक हैं, कभी देवव्रत नाम किया, कभी कुछ एक गांव के लोग मारपीट करने, दो लड़कों से मारपीट हो गई, छोटी छोटी घटनाएं हो गई, बड़ा बड़ा बना के पेश किया गया, हवाबाजी की गई। तो ध्रुवीकरण होगा, सांप्रदायिकता की राजनीति होगी, दो समाज, दो बड़े समाज के लोगों को बांटने की कोशिश की जाएगी, उसको रोक देंगे आप या रोक नहीं पाएंगे यहाँ के लोग?
प्रदेश की जनता, देवबंद की जनता, सब जगह की जनता ये समझ चुकी कि ये लोग जो हैं सिर्फ नाम बदलने वाली राजनीति करते हैं। अब लोगों को काम पे वोट, का, लोग काम पे वोट देना चाहते हैं, विकास के नाम पे वोट देना चाहते हैं, शिक्षा के नाम पे वोट देना चाहते हैं। अम्मा जान और अब्बा जान के नाम पे वोट देने वाले लोग नहीं हैं अब, और न ही नाम बदलने के नाम पे वोट जाने वाला है। लोगों को रोटी चाहिए, लोगों को रोज़गार चाहिए, बच्चों को उनकी अच्छी शिक्षा चाहिए, अच्छा स्वास्थ्य चाहिए, इसके लिए लोग वोट करेंगे। जो आने वाला चुनाव है, ये 22 का चुनाव जो है वो शिक्षा के लिए, महंगाई कम करने के लिए, बेरोज़गारी दूर करने के लिए, प्रदेश के अंदर विकास करने के लिए वोट होगा। ये अम्मा जान अब्बा जान के नाम पे या नाम बदलने की वजह से वोट नहीं होने वाला है।
बिल्कुल भी भारतीय जनता पार्टी जो जुमलेबाजी करके पिछली बार सरकार बना चुकी सत्रह सत्रह में लोग समझ चुके वो सब बहकावा था और उस माया जाल में लोग आने वाले नहीं हैं।
भारत सरकार के गृह मंत्री आज लखनऊ में थे अमित शाह जी, और उन्होंने कहा कि 2017 से पहले मुगलों के काल से लेकर 2017 तक वो उत्तर प्रदेश में राम मंदिर भी है, उत्तर प्रदेश में श्री कृष्ण जन्मभूमि भी है और बाबा विश्वनाथ भी है, ये बात कोई जानता नहीं था। भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने के बाद ये बात लोग जाने। तो इस बयान का मतलब आप समझ रहे हैं ना?
अमित शाह जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, वो गुजरात से हैं और उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने से पहले अमित शाह जी और गुजरात के लोग शायद ये नहीं जानते थे कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो है राम जन्मभूमि भी है, अयोध्या भी है, उत्तर प्रदेश के अंदर जो है वो कृष्ण जन्मभूमि भी है। लेकिन पूरे देश के लोग जानते थे बाकी कि उत्तर प्रदेश के अंदर अयोध्या भी है, राम जन्मभूमि भी उत्तर प्रदेश के अंदर है और कृष्ण भूमि भी उत्तर प्रदेश के अंदर है, ये पूरे हिंदुस्तान के लोग जानते थे। हाँ, अमित शाह जी को जानने में देर लगी, सन 2017 में वो ये बात जान सके कि उत्तर प्रदेश में राम राम जन्मभूमि है, अयोध्या है या कृष्ण जन्मभूमि है या बाबा जी की भूमि है। उन्हें जानने में थोड़ा टाइम लग गया, वो सत्रह में जान सके इस बात को। सब लोगों को पता है कि यहाँ से राम जन्मभूमि है।
maviaali जी से आप बात कर रहे थे और maviaali जो हैं वो ना केवल देवबंद की ज़मीन में, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये बात आप नहीं जानते हैं, दरअसल ये है कि maviaali जो हैं उनको, उनके पूरे चुनाव के आप आंकड़ों को उठाकर देख लीजिए, वो यहाँ से चेयरमैन भी दो, दो बार बने हैं और एक बार विधायक भी रहे हैं, और जब वो चुनाव हार भी गए हैं तब भी उन्हें नॉन मुस्लिम कम्युनिटीज़ के लोगों ने भी अच्छी तादाद में वोट किया है। खासकर यहाँ पर कुछ ऐसे समाज हैं जो सत्ताधारी पार्टी से थोड़ा अलग रहते हैं, तो maviaali उनकी पहली पसंद है। आज मोहम्मद कैफ में GandhiGiri TV देख रहे हैं आप।